भरवा करेले बनाने के लिए सबसे पहले हम करेलों को छील लेंगे। छीलने के बाद हम करेलों को बीच में से काट देंगे। हम काटेंगे इस तरीके से कि दोनों हिस्से जो आपस में जुड़े रहें और उसके बाद हम अंदर से जो है इसका गूदा बाहर निकाल देंगे। इसी तरह मैं एक एक करके सारे करेलों को छील लूँगी और उनके अंदर का जो गूदा है वो बाहर निकाल लूँगी।
यहाँ पर जो है मैंने सारे करेले छील लिए और ये अंदर से ऐसे खाली कर लिए हैं। तो अगर इसके बीज कच्चे हैं तो आप इनको रखो, अगर नहीं तो बीज आप निकाल सकते हो। तो मैंने इनके अंदर का सारा गूदा निकाल लिया, बीज कच्चे हैं। अब इसके ऊपर मैं डाल देती हूँ ढेर सारा नमक। अब इसको हम तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख देंगे।
तो करेलों को यहाँ बहुत अच्छे से धूप लग चुकी है और ये थोड़े मुरझाए मुरझाए नज़र आते हैं धूप लगने के बाद, पर धूप लगने से इनका जो कड़वापन है काफ़ी हद तक दूर हो जाता है। अब मैं इन्हें अच्छे से वॉश कर लेती हूँ और यहाँ पर जो करेले मैंने वॉश कर लिए हैं, अब एक एक करके करेलों को मैं अलग कर लूँगी। करेले के छिलकों और इस गूदे को हम थोड़ा सा अलग रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हो मैंने सात करेले लिए हैं, तो उसी हिसाब से अब मैं यहाँ पर मसाला तैयार कर लेती हूँ जो हम इसके अंदर फिल करेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज कद्दूकस कर लिए हैं और कद्दूकस करे हुए प्याज अगर हम करेले में भरते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, हल्दी, सौंफ और थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। यहाँ पर जो है मैं इस मसाले को करेले में भर लूँगी और एक एक करके हम इसी तरह सारे करेलों में ये मसाला भर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक रील ली है, इस रील की मदद से हम हर करेले को बांध देंगे। हमें गांठ नहीं लगानी है क्योंकि अगर हमने गांठ लगा दी तो करेला बाद में नहीं खुलेगा, थोड़ा मुश्किल हो जाता है गांठ लगा हुआ करेला खोलना। तो हम सिंपल इस धागे को ऐसे ही तोड़ देंगे बांध के। यहाँ पर जो है कढ़ाई में मैंने एक चम्मच सरसों का तेल लिया और ये तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब एक एक करके जो है मैं करेले इसमें डाल दूंगी और ऊपर से इसके छिलके और जो अंदर का गूदा था वो भी हम डाल देंगे। अब हम कढ़ाई को पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक देंगे। अब हम हमारी कढ़ाई को खोल के चेक कर लेते हैं कि करेले गल गए क्या। तो अगर आप चाहें तो बीच में भी एक दो बार चेक कर सकते हैं ताकि हमारे करेले जो है नीचे से लगे ना। तो यहाँ पर करेले जो है बहुत अच्छे से गल चुके हैं। अब इनको हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसी सेम कढ़ाई में मैं मसाला तैयार करने के लिए डाल रही हूँ सरसों का तेल। तो करीब करीब एक चम्मच सरसों का तेल मैंने यहाँ ले लिया है। तो सरसों का तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जीरा और जीरे के बाद हम ऐड करेंगे इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे अच्छे से भून लेंगे। तो अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं प्याज और प्याज डालने के बाद हम जो है इसे थोड़ी देर मसाले के साथ मिक्स करके चलाएंगे और बहुत देर तक हमें प्याज नहीं भूनने हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्चें और सौंफ का पाउडर। तो इन मसालों को हम अच्छे से प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट तक फिर भून लेंगे। तो अब इस प्याज के मसाले में मैंने ऊपर से डाल दिए हैं टमाटर और टमाटर डालने के बाद हम इसे जो है दो मिनट तक अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद फिर अब इसमें मैं डाल दूंगी करेले और करेले को डालने के बाद भी हम मसाले के साथ दोबारा इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो है हमारा सारा मसाला करेलों में अच्छे से लग जाए। और उसके बाद जो है मैं इस कढ़ाई का ढक्कन ढक दूंगी और पाँच से सात मिनट तक हम इसे पकाएंगे और जो हमारे टमाटर हैं वो वैसे ही करेलों के साथ गल जाएंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे करेले जो है बन के बहुत अच्छे से रेडी हो चुके हैं और सारे टमाटर बहुत अच्छे से गल चुके हैं। तो चलिए इन करेलों को हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो करेले दिखने में बहुत यम दिखाई दे रहे हैं और ये भरे हुए करेले जो होते हैं इनका टेस्ट बहुत अच्छा होता है क्योंकि ऊपर से पके होते हैं और अंदर हल्का हल्का कुरकुरा जो प्याज होता है उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। सो एक बार आप इस रेसिपी से करेले ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। सो बाय बाय, नई वीडियो के साथ बहुत जल्दी मिलती हूँ आप लोगों को।